हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे class 10th के chapter number 9 some applications of trigonometry की NCERT बुक में से exercise 9.1 का क्वेश्चन नंबर 9। मैं 9.1 एक्सरसाइज के important questions कवर करा रही हूँ। अगर आप ये important questions अच्छे से समझ लोगे तो आपको बाकी के क्वेश्चंस भी अच्छे से आ जाएंगे। तो क्वेश्चन क्या है देखते हैं। The angle of elevation of the top of a building from the foot of the tower is 30 degree. पहले इतना ही पढ़ते हैं और बनाने की कोशिश करते हैं। तो ये बोल रहा है the angle of elevation, elevation का मतलब है जो ऊपर जाता हुआ एंगल होता है, ठीक है। तो angle of elevation from the top of a building, एक बिल्डिंग है यहाँ पे हमारे पास, उसके टॉप से from the from the foot of the tower. अब टावर है एक, तो एक टावर बना लेते हैं। Let's say ये आपका ये टावर है, ये बिल्डिंग है। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है, the angle of elevation of the top of a building from the foot of the tower. तो टावर ये रहा, इसका फुट ये है, उस फुट से बिल्डिंग के टॉप तक एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है, यानी एक उठा हुआ एंगल बन रहा है, उठता हुआ ऊपर जाता हुआ, जो कि 30 डिग्रीज का है, ठीक है। आगे लाइन पढ़ेंगे, and the angle of elevation of the top of the tower from the foot of the building. अब बिल्डिंग के फुट से टॉप ऑफ the tower पर एक एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है जो कि 60 डिग्री है। If the tower is 50 metre high, अगर ये जो टावर की जो हाइट है वो 50 मीटर है, then find the height of the building. आपको इस बिल्डिंग की हाइट निकालनी है, तो हम इसको एक्स ले लेते हैं, इस एक्स को हमें फाइंड करना है। तो क्वेश्चन समझ आ गया है, देखते हैं इसको सॉल्व कैसे करना है। हमारे पास यहाँ दो ट्राइंगल्स बन रहे हैं, मैं इसको नाम देती हूँ A B C and D. तो सबसे पहले हमें ये निकालना है, लेकिन इस ट्राइंगल को देखते हैं पहले। इसमें हमें देखो ध्यान से, आ, ये आपका एंगल जो है 90 डिग्री है, ये 90 डिग्री है। ट्राइंगल मैं थोड़ा सा अलग बना देती हूँ, ये देखो ये रहा triangle A B and C, जिसमें ए बी जो है वो 90 डिग्री है, ये जो है वो 60 डिग्री है, ये 50 मीटर्स हाइट दिया हुआ है, और आपको ये, ये फाइंड करना है, राइट। ये निकालना है। ये क्यों निकालना है, क्योंकि हमें बिल्डिंग की हाइट निकालने के लिए एक साइड एटलीस्ट पता होनी चाहिए इस ट्राइंगल में, ठीक है। हमें इस एक्स को निकालना है, तो इस ट्राइंगल में हमें एक और चीज़ पता होनी चाहिए, तभी तो हम रेशियो का फॉर्मूला लगाकर एक्स को निकालेंगे। तो सबसे पहले मैं दूसरे ट्राइंगल को यूज़ करूँगी, उसकी चीज़ों को यूज़ करूँगी और मैं पहले बेस निकालूंगी। तो मेरे पास एंगल है 60 डिग्री और ये है परपेंडिकुलर, ये है बेस। तो टैन 60 डिग्री कितना होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस।
टेन सिक्सटी की वैल्यू मेरे पास है root three equals to perpendicular यहाँ पे क्या है बी सी यानी कि फिफ्टी और बेस क्या है ए बी, तो ए बी को एज इट इज़ रहने देंगे, इसको उधर मल्टीप्लाई करेंगे, cross multiplication A B equals to ये हो जाएगा फिफ्टी अपॉन रूट थ्री। तो अभी इसको यहाँ तक छोड़ेंगे। अब आगे देखो, अब ये मेरे पास ए बी की लेंथ आ गई कितनी, फिफ्टी अपॉन रूट थ्री। अब मुझे ये पता है यानी कि बेस पता है और परपेंडिकुलर निकालना है। अगेन अब ये जो ट्रायंगल है ये आपका कौन सा ट्रायंगल बनेगा, मैं इधर बनाती हूँ इस ट्रायंगल को, ये वाला, ये आपका बनेगा इस तरह से, जो कि ये एंगल है थर्टी डिग्रीज़ का, इसके सामने वाला हुआ परपेंडिकुलर जो आपको निकालना है, बेस हुआ आपका फिफ्टी अपॉन रूट थ्री और ये आपका ए बी एंड डी। तो इस ट्रायंगल में टेन थर्टी डिग्री कितना होगा, टेन थर्टी डिग्री हम निकालेंगे, थीटा हमारा थर्टी है, perpendicular upon base, tan thirty की वैल्यू होती है one upon root three equals to perpendicular हमें निकालना है एक्स और बेस है आपका fifty upon root three. Next step में देखो क्या करना है, ये है वन अपॉन रूट थ्री, इसको एज इट इज़ रहने देंगे, ये एक्स हमें निकालना है, इसको यहीं पे छोड़ो और इस फिफ्टी रूट थ्री को उधर भेजो। तो अब देखो एक्स के साथ ये डिवीजन में है फिफ्टी रूट थ्री, तो उधर जाएगा तो मल्टीप्लिकेशन में हो जाएगा fifty upon root three equals to x, तो ये हो जाएगा fifty upon three equals to x. इसको आप यहाँ तक छोड़ सकते हो, चाहो तो इसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर सकते हो, सिक्सटीन टू बाई थ्री इसका आंसर आएगा। ये हाइट है बिल्डिंग की। आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ आया होगा।